नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। जिस अदाणी मुद्दे को लेकर के संसद ठप रही, बजट सत्र का जो दूसरा चरण था वो धुल गया। 20 विपक्षी दल एक साथ आ गए। अडानी और मोदी के रिश्तों को लेकर के वार किया गया। मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया। सुप्रीम कोर्ट से एक्सपर्ट कमेटी गठित हुई, लेकिन कांग्रेस की अगुवाई में विपक्षी दल इस बात को लेकर के अड़ गए कि JPC का गठन होना चाहिए, यानी ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी, जिसके लिए किसी भी सूरत में सरकार तैयार नहीं थी। इधर विपक्ष JPC की मांग कर रहा था, उधर सत्ता पक्ष लंदन में दिए गए बयान को लेकर के राहुल गांधी से माफी की मांग कर रहा था और धुल गया संसद का बजट सत्र। करोड़ों रुपया आम जनता की गाढ़ी कमाई का बर्बाद हो गया। कई मीटिंगें हुई, मार्च हुआ, नतीजा सिफर। अब उन्हीं 20 दलों में से एक छप्पन साल राजनीति का अनुभव रखने वाले NCP chief sharad pawar ने एक टीवी चैनल को दिए इंटरव्यू में इस बात को माना है कि जरूरत से ज़्यादा इस मुद्दे को महत्व दिया गया। जब सुप्रीम कोर्ट ने एक्सपर्ट कमेटी गठित कर दी थी तो JPC की मांग पर इस तरह से नहीं अड़ना चाहिए था। उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि Hindenburg की रिपोर्ट का कोई मतलब नहीं है, उसमें निशाना बनाया गया है अदाणी को। Hindenburg का नाम इससे पहले हमने सुना ही नहीं था और एक रिपोर्ट के आधार पे इस तरीके से आप संसद ठप नहीं कर सकते। हालांकि वो ये भी कहते हैं कि जो कुछ भी गतिरोध हुआ उस गतिरोध को खत्म करने के लिए सत्ता पक्ष से भी जिस तरीके की पहल होनी चाहिए थी वो नहीं हुई। लोकतंत्र में बातचीत और संवाद बहुत जरूरी है। सो तो एकदम साफ दिख रहा है कि नहीं हुई, दोनों पक्ष अड़ा रहा। लेकिन शरद पवार कहते हैं कि जब वो राजनीति में शुरू शुरू में आए थे तब टाटा बिरला पे अटैक किया करते थे। बाद में पता चला कि इन लोगों का देश के निर्माण में या देश की अर्थव्यवस्था में कितना बड़ा योगदान है। अब वो जगह ले ली है अंबानी और अडानी ने। जब हम ऐसा करते हैं तो ये भूल जाते हैं कि देश के लिए इन्होंने भी काम किया है। अदाणी का बिजली में बहुत बड़ा योगदान है। तो एक Hindenburg की रिपोर्ट के आधार पे कैसे इतना बड़ा हंगामा खड़ा कर सकते हैं और संसद की कार्रवाई रोक सकते हैं। इस पे कांग्रेस की प्रतिक्रिया भी आई है। जयराम रमेश आजकल खूब बोल रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये शरद पवार और एनसीपी का निजी विचार हो सकता है। 20 दल जो साथ आए हैं उसमें एनसीपी एक है और ये उसका निजी विचार है, बाकी 19 दल जो है इस मुद्दे के साथ खड़े हैं। देखने वाली बात यह है कि शरद पवार ने जो इंटरव्यू दिया है उसके बाद अब ये मामला किस तरह से टर्न लेता है। बीजेपी IT cell के प्रमुख है अमित मालवीय, उन्होंने इस पे प्रतिक्रिया दी है कि कांग्रेस ने किस तरीके की रणनीति अपनाई, चालबाजी अपनाई और राहुल गांधी के लिए आपत्तिजनक शब्दों का भी प्रयोग किया है उस ऐसे मुद्दे के लिए जिसको कि NCP chief sharad pawar मुद्दा मानते ही नहीं। बहरहाल नेताओं की प्रतिक्रिया का इंतजार रहेगा, इस पे हमारी नज़र रहेगी। जैसे ही मिलेगा आपको अपडेट करेंगे। रहिए बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.